तो गाइस प्रीवियसली मैंने इस लैपटॉप का जो है रिव्यू किया था 8 जीबी वाला वर्जन जो कि है लेनोवो की तरफ से Lenovo LOQ सीरीज, और यहाँ पे है इंटेल की तरफ से Intel ARC 530M। तो ये दोस्तों मैं कंपेयर करने वाला हूँ यहाँ पे रैम अपग्रेड कैसे करते हैं और रैम को अपग्रेड करने के बाद कैसा इसका परफॉर्मेंस आता है, eight G B versus sixteen G B output क्या आता है। लेट्स सी, आपको अंदाजा लग जाएगा कि कौन सा लैपटॉप आपको चूज करना चाहिए, लेना चाहिए, अपग्रेड करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए, सब कुछ जानेंगे। तो चलिए केक स्टार्ट करते हैं। तो ये वाला लैपटॉप जो है मैंने लास्ट जो है twenty two twenty five days मैंने इसको यूज किया और उसके अंदर मैंने जो है 8 जीबी वाला वर्जन फुल जो है रिव्यू करके रखा है, जाके नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हो, फुल रिव्यू है। यहाँ पे ज्यादा लैपटॉप के ऊपर नहीं बताएंगे, डायरेक्टली परफॉर्मेंस पे जंप करेंगे और यहाँ पे जो 16 जीबी के साथ कंपेयर करने पर कितना डिफरेंस आता है वो देखेंगे, वर्थ ही है कि नहीं वो भी हम लोग जान पाएंगे, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे जो रैम है ये डी डी आर फाइव का रैम है, फोर्टी एट हंड्रेड मेगाहर्ट्ज़ का। तो मैंने यहाँ पर जो रैम यूज़ किया है ये आप लोग देख पा रहे हो, ए डेटा की तरफ से हमें जो है रैम ये देखने को मिल जाती है। तो अगर आप लोग को रैम वगैरह खरीदना है तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो उससे आप लोग रैम वगैरह भी अपडेट करना है कर सकते हो। तो यहाँ पे लैपटॉप को खोलते हैं, लैपटॉप को खोलने के साथ साथ बैक साइड का पैनल खोलने के बाद हमें यहाँ पे मॉड्यूल दो देखने को मिलता है। एक तो ऑक्यूपाइड था पहले से, सैमसंग की तरफ से ये रैम मिला मुझे जो D D R five forty eight hundred megahertz की है। मेरे पास जो ए डाटा की है इसको स्लॉट टू में हम लोग लगाएंगे। एक एडिशनल टिप देना चाहूँगा, जब भी आप लोग रैम वगैरह अपग्रेड करते हो लैपटॉप की, मेक श्योर करना कि दो तीन बार आप लोग रीस्टार्ट करें चीज़ों को, ओके। उसके बाद ही आपको बेटर परफॉर्मेंस मिलेगा। अगर एक बार ही ऑन करते हो, यूज़ करते हो तो कहीं हद तक जो है ना चीज़ें अच्छी तरीके से बैठता नहीं है और परफॉर्मेंस जो मिलना चाहिए वो आपको मिलता नहीं है। तो ये चीज़ है, मैंने दो तीन बार इसको रीस्टार्ट किया और कुछ कुछ इंस्टॉल करना था वो सारी चीज़ें कर लिया। और यहाँ पे फुल जो ड्राइवर्स वगैरह थी वो फुल्ली अपग्रेडेड थी और यहाँ पे जो भी लेटेस्ट अपडेट आया सब कुछ अपडेट करने के बाद सारा टेस्ट कंडक्ट किया गया था। और यहाँ पे जितने भी टेस्ट मैं कर रहा हूँ, यहाँ पे चार्जर प्लग्ड इन था, टर्बो मोड के अंदर था, देन डी जी पी यू मोड यहाँ पे ऑन था, मक स्विच है इसके अंदर, तो D G P U set already करके मैंने सारे टेस्ट यहाँ पे कंडक्ट किया। रूम का टेम्परेचर आप लोग साइड में देख ही पा रहे हो, twenty four to twenty five max से जा रहा होगा क्योंकि अभी तो उतना गर्मी नहीं आया, स्टूडियो एनवायरनमेंट में किया गया और टेबल टॉप के ऊपर था और एसी वगैरह कुछ भी ऑन नहीं था, तो ये चीज़ ध्यान रखना। उसके बाद सारा टेस्ट यहाँ पे कंडक्ट किया गया। तो गाइस यहाँ पे परफॉर्मेंस की अगर बात करें तो परफॉर्मेंस में बहुत सारे टेस्ट मैंने यहाँ पे कंडक्ट किया था, जैसे कि मैंने प्रीवियस टेस्ट में आप लोगों को रिजल्ट दिखाया, बट अभी कंपैरिजन करेंगे 8 जीबी और 16 जीबी में, तो पीसी मार्क 10 का स्कोर यहाँ पे 8 जीबी के अंदर हमें 6397 मिला एंड सेम 16 जीबी वर्जन के अंदर पीसी मार्क 10 हमें 6455 मिला, तो थोड़ा हमें इंक्रीमेंट यहाँ पे देखने को मिल रहा है। थ्री डी मार्क टाइम स्पाई की बात करें तो वहाँ पे 8 जीबी वर्जन के अंदर 5937 ओवरऑल स्कोर मिला, जीपीयू स्कोर यहाँ पे 5946 और सीपीयू स्कोर यहाँ पे 5889। अभी 16 जीबी की बात करें three D mark times पे सेम यहाँ पे 5938, जो कि लगभग एक पॉइंट हमें ज्यादा देखने को मिला ओवरऑल स्कोर के अंदर। और जीपीयू की अगर स्कोर की बात करें ये 5965 हमें मिला और सीपीयू का स्कोर यहाँ पे 5791, तो लगभग यहाँ पे इक्विवेलेंट परफॉर्मेंस हमें थ्री डी मार्क टाइम स्पाई में मिल रहा था। देन गीकबेंच 6 मैंने ट्राई किया, जहां पे सिंगल कोर का स्कोर मुझे 2192 मिला एंड मल्टी कोर यहाँ पे 7631 और ओपन सीएल का स्कोर 49417, ये 8GB वर्जन के अंदर। अभी 16GB के अंदर गीकबेंच 6 ट्राई करने पर सिंगल कोर का स्कोर यहाँ पे double two zero six, multi core यहाँ पे nine three four two and open CL का स्कोर 49728। तो यहाँ पे हल्का फुल्का हमें जो है ना इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है और मैसिव इंक्रीमेंट हमें जो है ना मल्टी कोर परफॉर्मेंस में मिल रहा है। तो मल्टी कोर स्कोर आपको 16GB के अंदर ज्यादा अच्छी देखने को मिलेगी, वो तो ऑब्वियस था क्योंकि रैम अगर ज्यादा होता है तो मल्टी कोर परफॉर्मेंस और सीपीयू का जो परफॉर्मेंस है वो थोड़ा इंक्रीज ऑलरेडी हो जाता है। देन हमने यहाँ पे सिनेबेंच R twenty three eight GB version के अंदर ट्राई किया, जहाँ मल्टी कोर का स्कोर मुझे 10,343 मिला और सिंगल कोर यहाँ पे 1568। सिमिलरली 16 जीबी के साथ हम लोगों ने टेस्ट करने पर यहाँ पे जो सिनेबेंच आर ट्वेंटी थ्री का स्कोर मल्टी कोर के अंदर वो था 10384, जो कि लगभग जो है ना 40 पॉइंट ज़्यादा आपको देखने को यहाँ पे मिल रहा है। नेक्स्ट यहाँ पे सिंगल कोर के अंदर हमें 1532 मिला, जो कि थोड़ा हमें लोअर स्कोर यहाँ पे देखने को मिल रहा है एज कंपेयर टू 8 जीबी। तो वो जो है ना आप इक्वल कैटेगरी में ही पकड़ सकते हो। सिनेबेंच आर फिफ्टीन की बात करें, ओपन जीएल का यहाँ पे एफ पी एस जो हमें देखने को मिला वो one thirty point thirty five F P S eight G B version के अंदर। और अभी अगर मैं यहाँ पे सीपीयू स्कोर की बात करूँ मल्टी कोर, वो हमें one five one eight C B मिला और single core triple two C B. अभी अगर सिक्सटीन जीबी की टेस्ट की बात करें सिनेबेंच आर फिफ्टीन की, यहाँ पे ओपन जीएल का स्कोर मुझे यहाँ पे एफ पी एस जो इंक्रीमेंट देखने को मिला, यहाँ पे सिक्स एफ पी एस आपको ज्यादा देखने को मिलता है one thirty six point eighty three F P S और सीपीयू का स्कोर यहाँ पे one five one nine C B और सिंगल कोर का जो परफॉर्मेंस है वो डबल टू थ्री सी बी। तो अभी अगर गेमिंग टेस्ट की बात करें, Lenovo LOQ का जो गेमिंग टेस्ट है 8GB और 16GB के वर्जन के अंदर, तो मैंने ऑलरेडी 8GB का टेस्ट करके रखा है, बट यहाँ पे अगर 16GB से कंपेयर करें तो first game on the list is Cyberpunk. Guys यहाँ पे साइबरपंक की अगर बात करते हैं तो यहाँ पे हाई प्रीसेट जो था उसी पे टेस्ट किया गया था और यहाँ पे जो डी एल एस एस वगैरह है, फिडिलिटी इफेक्ट्स वगैरह है, वो सारे जो है ना ऑफ करके टेस्ट करने पर यहाँ पे एफ पी एस एकदम सिमिलर हमें देखने को मिला। प्रीवियसली 8GB के अंदर जो है ना हमें 45 टू 46 FPS देखने को मिल रहा था ऑन एन एवरेज, यहाँ पर भी सिमिलर 45 टू 46 FPS average और सीपीयू जीपीयू की टेम्परेचर लगभग इक्विवेलेंट हमें मिल रही थी। अभी फिडिलिटी एफएक्स को ऑन किया था, बैलेंस्ड के अंदर था और हाई प्रीसेट सिलेक्ट था, यहाँ पर भी हमें जो है ना लगभग 55 टू 60 FPS on an average मिल रहा था, जो कि सिमिलर है। वहाँ पे थोड़ा FPS हमें एक दो FPS कम देखने को मिला था, 19-20 का फर्क है, तो उतना ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है ऑन साइबरपंक। अगर खेलना चाहते हो तो सिमिलर परफॉर्मेंस मिलता है ऑन 8GB एंड 16GB। हाँ, एक दो FPS आपको जो है ना इंक्रीमेंट देखने को मिलेगा ऑन 16GB वर्जन। नेक्स्ट मैंने ट्राई किया 16GB के अंदर GTA 5, जो कि ten eighty P high plus very high का प्रीसेट था और यहाँ पे जो है ना रेगुलर 77 टू 80 डिग्री के आसपास तो टेम्परेचर जा रहा था, 45 वाडी कंजम्पशन था, बट यहाँ पे जो FPS हमें मिल रहा था सिमिलर था 110 115 FPS के बीच में रिवॉल्व कर रहा था, तो उतना दोनों में डिफरेंस हमें नहीं मिलता। बट रैम कंजम्पशन जो है आपको ज़्यादा देखने को मिलती है जब आप लोग सिक्सटीन जीबी पे यूज़ करोगे, लगभग ट्वेल्व जीबी तक ये आसानी से कंज्यूम कर लेता है। नेक्स्ट हम लोगों ने ट्राई किया वैलोरेंट, जो कि हाई प्रीसेट के अंदर था, टेन एटी पी का ही प्रीसेट था और FPS हमें टू फिफ्टी प्लस और एवरेज मिल रहा था। ये सेम गेम हम लोगों ने जब हाई प्रीसेट में जब वैलोरेंट को ट्राई किया था तब मुझे यहाँ पे two hundred to two thirty plus ही देखने को मिल रहा था। अभी ये two fifty plus on an average जा रहा था, तो ट्वेंटी FPS ज़्यादा हमें ऑन एन एवरेज देखने को मिला। टेम्परेचर की बात करें, सीपीयू 84 डिग्री सेल्सियस और 61 वाट कंज्यूम कर रहा था और जीपीयू यहाँ पे 67 डिग्री सेल्सियस और 42 वाट टीजीपी कंज्यूम कर पा रहा था। तो लगभग सिमिलर टेम्परेचर और कंजम्पशन हमें मिलता है। तो नेक्स्ट गेम जो है वो रेड डेड रिडेम्पशन 2, जहाँ पे टेन एटी पी का प्रीसेट था, सिक्सटीन जीबी रैम के अंदर ये टेस्ट किया गया था और यहाँ पे अल्ट्रा फेवर क्वालिटी सिलेक्ट किया था। लास्ट जो मैंने प्रीवियसली एट जीबी का वर्जन टेस्ट किया था वहाँ पे जो है ना जो क्वालिटी था वो बैलेंस सेट था और डायरेक्ट एक्स ट्वेल्व था। वहाँ पे मुझे fifty five to sixty F P S और एवरेज मिल रहा था। सीपीयू का टेम्परेचर 86 डिग्री सेल्सियस के आसपास और जीपीयू 73 डिग्री सेल्सियस के आसपास गया था। अभी यहाँ पे जो अल्ट्रा फेवर क्वालिटी इसके अंदर हमें FPS 44 FPS on an average देखने को मिल रहा है। कभी कभार ड्रॉप होकर वो 37 तक भी हमें देखने को मिल रहा था और सीपीयू और जीपीयू की टेम्परेचर लगभग सिमिलर सा ही हमें देखने को मिला, कुछ भी वहां पे चेंजेस नहीं है। बट यहाँ पे अगर आप लोग क्वालिटी को बैलेंस में रखते हो तो ऑब्वियसली आपको जो है 55 टू 60 FPS प्लस ही आप लोग को देखने को वहां पे FPS मिलेगा, तो आप लोग आसानी से एंजॉय कर पाओगे। नेक्स्ट गेम जो है COD Warzone, जो कि nineteen twenty by ten eighty preset था, सिक्सटीन जीबी वर्जन के अंदर टेस्ट था, रिकमेंडेड प्रीसेट था और यहाँ पे मुझे FPS 80 टू 85 FPS देखने को मिला, जो कि मैंने प्रीवियसली जब गेम को टेस्ट किया था तो वहाँ पे मुझे इतना ज़्यादा FPS नहीं देखने को मिला। वहाँ पे हमें ऑन एन एवरेज जो है 60 प्लस ही देखने को मिल रहा था, बट यहाँ पे हमें जो है ना बहुत बढ़िया FPS इंक्रीमेंट देखने को मिला 80 टू 85 और सीपीयू का टेम्परेचर 79 डिग्री सेल्सियस और 47 वाट कंज्यूम कर रहा था और जीपीयू 70 डिग्री सेल्सियस और 54 वाट कंज्यूम कर पा रहा था। अभी हम लोगों ने इंटेल XeSS को जो है ऑन कर दिया। देन यहाँ पे जो सीपीयू का टेम्परेचर था वो 75 डिग्री सेल्सियस के आसपास था, 47 वाट कंजम्पशन था सिमिलर, और यहाँ पे जीपीयू का टेम्परेचर 69 डिग्री सेल्सियस और 54 वाट कंज्यूम कर रहा था। और FPS की बात करें, यहाँ पर भी हमें इंक्रीमेंट देखने को मिला, 85 प्लस और एवरेज जा रहा था और 87 तक वो मैक्स टच किया था। और सिमिलरली यहाँ पे अगर मैं इसको कंपेयर करता हूँ प्रीवियस एट जीबी वर्जन से, वहां पे सिर्फ हमें 65 FPS ऑन एवरेज ही मिल रहा था, जो कि बहुत ही ज्यादा अच्छा इंप्रूवमेंट है इन सिक्सटीन जीबी वर्जन। तो ओवरऑल आपने देखा कि यहाँ पे रैम जब मैंने सिक्सटीन जीबी तक अपग्रेड किया तो मुझे परफॉर्मेंस में जंप यहाँ पे मिला। सीपीयू परफॉर्मेंस में ज़्यादा नहीं, 100 पॉइंट्स वगैरह ज़्यादा हमें ज़्यादा देखने को मिल रही थी। कुछ कुछ जगह जो है हज़ार पॉइंट भी हमें ज़्यादा देखने को मिला। और तो अपग्रेड तो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। डुअल चैनल में अच्छा परफॉर्म करता है, लैग स्टटर वगैरह नहीं करता है। अगर मैं 8GB वर्जन की बात करूँ तो देखो पहले मैं प्रीमियर प्रो जब खोल रहा था तब थोड़ा मुझे जो ना लैग देखने को मिला, बट जब मैं यहाँ पे ज़्यादा लोड नहीं दिया, 16GB में डायरेक्टली यूज़ कर रहा था तो आसानी से फ्लॉलेसली वो चल रहा था। गेम प्ले की बात करें तो पहले वो रेस्ट्रिक्ट हो रहा था सेवन जी बी रैम पे, अभी वो ten G B twelve G B तक यूज़ कर पा रहा था। तो यहाँ पे जो ग्राफिक्स रिक्वायरमेंट होती है या फिर मेमोरी रिक्वायरमेंट होती है गेम प्ले की, वो भी ज़्यादा अच्छी तरीके से मेंटेन होने पर यहाँ पर भी हमें जो हल्का फुल्का FPS ज़्यादा देखने को मिला एज कंपेयर टू 8GB। ज़्यादातर गेम्स के अंदर जो है एक ही था, उतना ज़्यादा डिफरेंस हमें नहीं मिला, बट कुछ कुछ गेम्स के अंदर हमें जो है ज़्यादा FPS देखने को मिला। तो उतना ज़्यादा बड़ा डिफरेंस आपको नहीं आएगा। बट अगर आप लोग यहाँ पे जो रैम डिमांडिंग एप्लीकेशंस वगैरह यूज़ करते हो, ज़्यादा एप्लीकेशन मल्टीटास्किंग वगैरह करते हो और बहुत सारे टैब्स वगैरह खोलते हो, तब जाके आपकी रैम की रिक्वायरमेंट होती है। तो ये आपने डायरेक्टली डिफरेंस आपने देख लिया, आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि आपको रैम अपग्रेड करना चाहिए। हाँ, आपको ऑब्वियसली करना चाहिए ताकि आपको जो है best of the best performance मिले। एक एडिशनल स्लॉट यहाँ पे एसएसडी का भी है, तो वो अगर आप लोग को अपग्रेड करना इन केस तो वो भी आप लोग कर पाओगे। तो ये फ्लेक्सिबिलिटी भी इसके अंदर आपको मिलती है। तो ओवरऑल ये लैपटॉप का जो है ना फुल जो है मैंने कंक्लूजन बता दिया था प्रीवियस वीडियो के अंदर, जो कि आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, वो जाके देखो, आपको पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा कैसा ये लैपटॉप परफॉर्म करता है। तो आई होप ये छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया। पसंद आया तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब शेयर करना। मिलते हैं किसी अगले इंटरेस्टिंग और अमेजिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए stay alert, stay safe and bye bye.